पूरे हफ़ते के ढेर सारे ड्रामे के बाद आडियंस जानने के लिए बेताब है कि वीकेंड के वार पर सलुमिया किस किस की क्लास लगाएंगे। और रियाज, अरहान खान और रश्मी दिसाई के साथ लड़ाई हुई। वहीं फ्राइडे टेलिकास एपिसोड में एक बार फिर माहरा और शेहनाज भी लड़ते नज़र आए। दरसल खबरे हैं कि वीकेंड के वार पर आसिंद्याज और सधाशुकला के बीच बहुत बुरी लड़ाई देखने को मिलेगी। वहीं माहरा और शेहनाज के बीच भी लड़ाई होगी। लेकिन इन लड़ाईयों पर सल्मान खान क्या कहते हैं ये सबसे बड़ा सवाल है। रिपोर्ट्स के अनुसा सल्मान खान ने सभी क्लिप्स को ध्यान से देखा और घरवालों की इसके लिए डाट भी लगाई। सल्मान घरवालों से कहते हैं कि जिस पीच के साथ अभी तक बात कर रहे थे उसी हाई पीच में बात करो सभी। सल्मान की डाट के बाद आसिम रियाज सल्मान से कहते हैं कि पारस मुझे गंदी गंदी गालियां देता है फिर मैंने भी दी मैंने प्लेट पटक दी। इसके बाद पारस चाबडा सल्मान से कहते हैं कि सर ये कुछ भी बोले मेरे बारे में हमारे बारे में सिधात के उपर चड़ेगा बिना मतलब के और सिफ इसको सिंपती खेलनी है जैसे ये दूद का धुला हुआ है। सिंपती बोल के ऐसी ही फूल बर साइंस पर इसके बाद सल्मान खान आसिन से पूछते हैं कि क्या आप ये सब नहीं बोलते इस पर आसिन कहते हैं कि मैं भी बोलता हूँ शरीफ कोई नहीं है। इसके बाद माहरा कहती हैं कि सर ये सिंपती लेता है, इतना खराब बोलता है, इंग्लिश मैं गंदी-गंदी गालिया देता है। इसके बाद आसीन कहते हैं कि पारस माहरा और सिधात मुझे टार्गेट कर रहे हैं। तो ये थी बिग बॉस 13 के वीकेंड के वार की लेटेस अपडेट, अगर आप वीकेंड के वार की और लेटेस अपडेट जानना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल क्रिस क्रॉस इंडिया को सब्सक्राइब करें, लेटेस अपडेट के लिए ट्विटर, फेस्बुक और